तो हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? आप देख रहे हो online education hub, myself Abhinay Chaudhary आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने एजुकेशन चैनल में। तो जी फिर जैसे कि बात करें, आप सभी को पता है कि आप सभी का जो मैंने बताया कि एग्जामिनेशन शेड्यूल आ गया था, तो उसके रिगार्डिंग एग्जामिनेशन होने का, तो वही एग्जाम को लेकर के बहुत बड़ी नोटिस आ गई है आपके अपने Patliputra University, Patna University की तरफ से कि क्या एग्जाम होगा या नहीं होगा। तो ये अपडेट को जानने के लिए आपको इसका वीडियो शुरू से लेकर जो देखना पड़ेगा। वीडियो पसंद को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो माई सेल्फ अभिनय चौधरी, चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
अगर आपको भी गवर्नमेंट जॉब्स और प्राइवेट जॉब्स का अपडेट चाहिए तो गाइस उसके लिए आप हमारे इस YouTube channel online education hub को सब्सक्राइब करें और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें। प्रेस करने के बाद आपको ऑल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है ताकि हमारे चैनल पे जो भी गवर्नमेंट जॉब्स और प्राइवेट जॉब्स और आईटीआई और अप्रेंटिस से रिलेटेड जो भी नए अपडेट्स आए वो सबसे पहले आपको मिले। हमारे चैनल पे गाइस आपको ITI, government job, private job, exam result सारे अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे हमारे इस चैनल पे। तो गाइस हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज की video।
Patliputra University, Patna University examination update आपको पढ़ने को मिल जा रही है कि अंतिम वर्ष को छोड़ बीबी के सभी छात्र होंगे प्रोन्नत यानी प्रमोटेड। और पढ़ने को मिल जा रही है कि कोरोना संक्रमण की नई लहर से देश भर में मचे हाहाकार के बीच विश्वविद्यालय यूजीसी ने फिलहाल परीक्षार्थियों से जुड़ा फैसला विश्वविद्यालय पर छोड़ दिया है। वे स्थानीय परिस्थितियों को देखते हुए परीक्षाएं कराने या फिर छात्रों को सीधे प्रमोट करने का फैसला ले सकेंगे। हालांकि अब तक जो स्थिति है उसमें ज़्यादातर विश्वविद्यालयों ने अंतिम वर्ष को छोड़कर बाकी सभी छात्रों की बगैर परीक्षा के ही अगले कक्षाओं में प्रमोट करने की तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए विश्वविद्यालयों ने यूजीसी की ओर से पिछले साल परीक्षाओं को लेकर तय की गई गाइडलाइन को आधार बनाया है। यूजीसी का कहना है कि कोरोना संक्रमण का प्रभाव देश के अलग अलग हिस्सों में कम और ज़्यादा है। पढ़ने को जा रहे कि इस बार कोई स्टैंडर्ड गाइडलाइन अभी तक नहीं बनाई गई है, लिहाजा आयोग ने सभी विश्वविद्यालयों को पिछले साल ही परीक्षाओं और नए शैक्षणिक सत्र को लेकर तैयारी की गई गाइडलाइन के आधार पर तैयारी करने को कहा है। इस बीच विश्वविद्यालयों ने स्नातक के पहले और दूसरे वर्ष के छात्रों को आंतरिक आकलन या फिर पिछले साल के प्रदर्शन के आधार पर अंक प्रदान करके प्रमोट करने की तैयारी शुरू कर दी है। अंतिम वर्ष की परीक्षाएं जुलाई अगस्त में कराने की योजना पर भी काम चल रहा है। और उसके साथ साथ को पढ़ने को मिल जा रहा है कि कोरोना प्रभाव को पढ़ पड़े यूजीसी ने दिया फ्री हैंड, स्थानीय परिस्थितियों के आधार पर होगा फैसला। मतलब अब यूनिवर्सिटी तय करेंगे आपकी Patliputra University, Patna University, other universities की क्या उनको एग्जाम लेनी है, प्रमोट करनी है। आप बताइए हमें कमेंट सेक्शन में कि आप लोगों को क्या लग रहा है। पर पढ़ रही कि पिछले साल की गाइडलाइन को आधार बनाकर विश्वविद्यालयों ने तेज की तैयारी। तो ये थी आज की एग्जामिनेशन अपडेट। वीडियो पसंद को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें।